Hello friends, welcome to Alpha Chess. दोस्तों, आज हम paul morphy का दूसरा गेम लेके आए हैं, जो कि उन्होंने Opera theatre में खेला था। ये बहुत ही फेमस गेम है। इसमें paul morphy दो कंसल्टेंट के अगेंस्ट खेलते हैं इस गेम को पेरिस में अठारह में। दोस्तों, ये गेम जो है ब्यूटीफुल फिनिश के लिए जाना जाता है। इसमें क्वीन सेक्रीफाइस करा के checkmate करते हैं वो, और बहुत ही ज़बरदस्त गेम हुआ है। तो दोस्तों शुरू करते हैं अभी। इसमें paul morphy वाइट हैं और उनके जो ओपोनेंट दो कंसल्टेंट थे वो ब्लैक हैं। तो paul morphy शुरुआत करते हैं ई फोर से, उनके अपोनेंट रिप्लाई करते हैं ई फाइव से। फिर वो चलते हैं नाइट एफ थ्री, तो ई फाइव पे थ्रेट है तो वो सिंपल डी सिक्स चलते हैं। और दोस्तों इस डिफेंस को बोलते हैं फ्लोडर डिफेंस। आ, वैसे आजकल ये डिफेंस जो है बहुत कम खेली जाती है, उतना सॉलिड नहीं माना जाता इसको। तो इसमें morphy जवाब देते हैं फिर डी फोर के साथ, वो सेंटर को तुरंत ही चैलेंज करते हैं। और उनके जो अपोनेंट खेलते हैं बिशप जी फोर, जो कि एक इनएक्यूरेट मूव है, तो उसका तुरंत ही फ़ायदा उठाते हैं morphy और डी फाइव खेलते हैं। तो अगले मूव में जैसा दिख रहा है, अगर डी वाला पॉन कैप्चर करेगा ई पॉन को ब्लैक, तो क्वीन एक्सचेंज करके एक अच्छा गेम जा सकता है एंड गेम में। तो इसीलिए उनके अपोनेंट चलते हैं बिशप क्रॉस एफ थ्री, तो morphy सिंपल कैप्चर करते हैं क्वीन एफ थ्री, और फिर जो एक ब्लैक अपना पॉन गेन करता है फिर से। और इसके बाद morphy खेलते हैं बिशप सी फोर। अब देखिए दोस्तों, डायरेक्ट एफ सेवन स्क्वायर पे थ्रेट आ रहा है अभी checkmate का, तो सिंपल नाइट एफ सिक्स से वो बचाने की कोशिश करते हैं। लेकिन यहाँ पे देखिए paul morphy जो अपनी क्वीन को एक side of board king side से कैसे क्वीन साइड में शिफ्ट करते हैं और एक फिर से थ्रेट जनरेट करते हैं, बेहतरीन थ्रेट। तो दोस्तों यहाँ चलते हैं एक good move queen B three. तो यहाँ से जैसा आपको दिख रहा है एफ सेवन पे भी अटैक हो रहा है और क्वीन बी सेवन पे भी हो रहा है अटैक। तो एफ सेवन पे फ़िलहाल बचाते हैं वो अपना अटैक क्वीन ई सेवन से उनके अपोनेंट। तो दोस्तों यहाँ पे जो है अभी जल्दबाजी नहीं दिखाते हैं उनके morphy, और सिंपल एक डेवलपिंग मूव खेलते हैं नाइट सी थ्री, जैसा कि उनको आ, उनके गेम में आपको देखने को मिलता है कि वो किंग पे तुरंत अटैक करने की कोशिश करते हैं और सारे पीसेस डेवलप करके। तो दोस्तों अभी उनके अपोनेंट चलते हैं यहाँ सिंपल मूव सी सिक्स। अब जो है उन्होंने बी सेवन पॉन को जो है डिफेंड कर लिया है। तो morphy खेलते हैं इसमें बिशप जी फाइव, पिन करते हैं उनके नाइट को। और दोस्तों यहाँ पे उनके अपोनेंट जल्दी से जल्दी क्वीन साइड से अटैक करना चाह रहे हैं, तो वो यहाँ पे एक इनएक्यूरेट मूव खेलते हैं बी फाइव। दोस्तों तो यहाँ पे morphy एक ब्रिलियंट मूव ढूंढ के लाते हैं और वो अपने नाइट को सेक्रीफाइस कराते हैं यहाँ पे, ताकि किंग को जल्दी से जल्दी अटैक किया जा सके। और वो चलते हैं बेहतरीन मूव नाइट बी फाइव।
और फिर सी बी फाइव और बिशप बी फाइव चेक। तो दोस्तों यहाँ पे जो है उनके अपोनेंट चेक बचाते हैं अभी नाइट से, नाइट बी डी सेवन। और यहाँ पे एक एक और गुड मूव आता है उनका, long castling, queen side castling triple O के साथ में। और दोस्तों अभी जैसा आपको थ्रेट थ्रेट दिख रहा है यहाँ पे डी सेवन पे डबल अटैक हो रहा है क्वीन से और वो सॉरी बिशप और रुक से। तो उनके अपोनेंट इसको बचाने के लिए रुक लाते हैं अपना डिफेंस में। और यहाँ से morphy की जो ब्रिलियंट अटैक करने का जो स्टाइल है और अटैक करने की जो आ, उनकी क्षमता है वो देखने को मिलेगी आपको। और यहाँ एक बेहतरीन मूव खेलते हैं रुक क्रॉस डी सेवन। तो दोस्तों यहाँ पे ये नाइट नाइट से तो मार नहीं सकते क्योंकि क्वीन हैंगिंग है उनकी, और क्वीन से तो और क्वीन से डबल अटैक बिशप से हो ही रहा है, तो वो जो है रुक से इसको मारते हैं। और यहाँ पे क्वीन दोस्तों जो डी सेवन पे ब्लैक का रुक है वो पिन है, वो तुरंत ही इसको पिन पीस को अटैक करना रहता है। तो यहाँ पे जो अपने दूसरे रुक को गेम में लेके आते हैं और रुक डी वन खेलते हैं। ये ज़बरदस्त मूव है क्योंकि यहाँ पर रुक पिन है तो, और क्वीन भी क्योंकि नाइट को वो हटा नहीं पा रहे हैं ब्लैक, तो इस इसलिए वो अपनी क्वीन को तुरंत पिन से अनपिन करते हैं अपनी क्वीन को, और वो चलते हैं क्वीन ई सिक्स। लेकिन यहाँ यहाँ पे और एक्सचेंज करने के लिए भी जाते हैं। लेकिन यहाँ पे जो है morphy ने बेहतरीन मूव ढूंढ के रखे थे और वो खेलते हैं यहाँ पे दोस्तों रुक बिशप से डायरेक्ट चेक दे के थ्रेट देते हैं और उनके अपोनेंट सिंपल उसको क्योंकि अभी अनपिन कर चुके हैं तो वो नाइट से कैप्चर करते हैं। और दोस्तों यहाँ पे एक ज़बरदस्त मूव आ रहा है। अगर आप चेस के शौकीन हैं और आप थोड़ा सा भी इसमें माइंड अगर टैक्टिक्स सॉल्व करना चाहते हैं तो एक मूव दो मूव में यहाँ पे checkmate हो रही है। तो आपको ब्लैक वाइट के लिए बेस्ट मूव ढूंढना है और आप जो है वीडियो पॉज करके बेस्ट मूव ढूंढ सकते हैं। दोस्तों जिन लोगों ने मूव ढूंढ लिया उनके लिए बधाई, और जिन्होंने नहीं ढूंढा है वो इस गेम को अभी एंजॉय करें दोस्तों। तो यहाँ पे बेहतरीन ज़बरदस्त मूव बेस्ट मूव चलते हैं morphy, और मेटिंग थ्रेट एकदम डेडली थ्रेट खेलते हैं किंग के अगेंस्ट, और क्वीन बी एट चेक। दोस्तों यहाँ पे अभी उनके अपोनेंट के पास कोई ऑप्शन नहीं है, checkmate तो हो ही रही है, तो उनको फोर्सफुली नाइट क्वीन सेक्रीफाइस कराते हैं morphy और उनके अपोनेंट नाइट मारते हैं। और दोस्तों यहाँ पे वन मूव checkmate में रुक डी एट पे checkmate हो रही है, ब्लैक गेट चेकमेटेड। तो दोस्तों इस गेम में आप जो है ये गेम बहुत फेमस है किंग पे अटैक के लिए, और इससे टैक्टिक्स भी एक जो टैक्टिक्स की थीम है वो भी morphy की जनरेट होती है कि आज भी लोग उस इस थीम पे जो है कभी-कभी मेजर पीसेस सेक्रीफाइस करा के अपोनेंट की checkmate करते हैं। तो दोस्तों ये गेम कैसा लगा आप जो है फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में, और ALPHA CHESS को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you.